मेरे साथ हैं NCP की राजी सभा सांसत वंदना चोहन, मैम महिला अरक्षन बिल इंट्रोड्यूस हुआ लोगसभा में और आज इस पर चर्चा होनी है, संभवता इसको पास भी करवाये जाएगा, एक एतिहासिक मौका है, आप किस तरह से इसको देखती हैं? डेफिनिटली आइतिहासिक मौका है और लोगसभा में इंट्रिउस तो हुआ है, आज उस पर चर्चा भी होगी, बहुत खोश है हम कि यह महला अरक्षन बिल पास होने जा रहा है, और होगा, ऐसे मुझे डेफिनिटली लगता है, इन फाक्ट वी आफ बेन वेटिंग फॉर इस फर मैनी मैनी यह आपको मालूम है कि नाइटी नाइटी तरी मैं पहले थर्टी तरी परसंट रिजरवेशन फोर विमन सानिक सवराज्य सांस्ता में हुआ था, 73rd, 74th Amendment के तहत, और उसके बाद मांग रही है, और फ्रम एवरी पार्टी, फ्रम एवरी एवरी विमन रिले आपको यह भी मालूम है कि 2008 में विदायक आया था, 2010 में राजसभा में पारत भी हुआ, और वो फिर लोगसभा में गया, लेकिन लोगसभा उस टाइम डिजॉल्व होने के बाद, नाचरली इट रमेंड इन लिम्बो, मुझे लगता है 2014 में जब यह नई सरकार आई, विद 2004 की एलेक्शन में विमन रेजर्वेशन दिखाई देता, अट स्टेट लेवल एंडी पार्लिमेंट, उनफर्चनेटली यह बिल सेज ताइट विल हपन इन 2029, विच इसे लगता है, लेकिन चुनाओ के लिए जुमला करने के लिए यह बिल अभी लाया गया है कि क्या, यह इसे लगता है, बस इसमें एक चीज़ और मैं पूछना चाहूँगा, आपने कहा कि देरी से आया है, और 24 में नहीं 29 में लागोगा, लेकिन एक महिला के तौर पे आपको लगता है कि यह क्या गेम चेंजर साबित होगा महिलाओं के लिए, औरड़ी गेम चेंजर हुआ है, स्थानिक स्वराज सांस्ता में 33% रेजरेशन है, चौबीस के चुराओं में आपको क्या लगता है, क्या प्राइम मिनिस्टर को या रूली पार्टी को इसका फायदा मिलेगा, आप लोग कैसे इंशुर करेंगे, देखेंगे, फिलहाल तो विमन 50% पॉपिलेशन को को लाने में, और दूसरा ये कि इसको लागू जो किया जाएगा, उसका जो संभावित वक्त है, वो 2029 लोग सभाचुनावे, कुछ पार्टियां OBC कोटे की मांग भी मैला आरक्षन बिल में कर रही है, क्यामना पसंद हेमंत के साथ, जैनेंदर ABP News, दिल्ली